Hello Friends, Welcome to my new blog और आज जा रहा है हमारा पुराना AC और फाइनली आज लगेगा हमारा नया AC सबसे पहले पुराने AC को निकाल रहे हैं यहाँ पे यह हमारा है विणडो AC विणडो AC के आज निकलने की बारी आच चुकी है चलिए फिर व्लोग के साथ बने रहे हैं और यहां पे हमारे अच्छी निकल गया है बहुत विंडो ज्यादा भाड़ी होते हैं बहुत ज्यादा बड़े होते हैं निकल गया अब इसे उठा रहे हैं और हमारा यह यह पुड़ा चलता हुआ यह था हमने इस में अभी अब यह नहीं था कि खराब यह तो एक्शेंज कर ले लिए नहीं पारे विचारे को सिसकर रहे हैं उठाने की बड़ा है विड़ों इसी अधर कर रहे हैं क्योंकि अलग बॉडी करके निकाला है न अंदर उसको सेट करें फिर जाके ले जाएंगे फाइनली यह हो गया है सेट आभ इसको ले जा रहे है लोग सी तारक इनकी ले जाना पड़े गा अच्छे से नोन ने सेट कर लिया पिदो बड़ी आपकड़ आराम से ले जा रहे हैं कोई दिकत नहीं है यहाँ पर आ गया है हमारा नया एसी अपर हम लगवाएंगे अगर ये दूसरे रों में रखा हुआ है दूसरे रों में ले जाके बड़े हराम से लगाएंगे सब्सक्राइबूर फ़्सक्राइब कि वह पाजी है है में धा now a । एकब फिर से शी टाना पहले लगाल त्रफित अ काम अप ह आप यह ने रे ऑ्टतर है कि लेका हँ तो पानी जूल रहे पुरूब देख साथ पटके, पुरूष भी पघर की सारव, पानी सिर्फ भूरूष यह एक दो, तीन, चार, पानी सिर्फ शे लोग हैं, पीछी लोग है, तरहां आपको देखना पड़ेगा, अइसे करके इसी भी करणा है, यह को पूरूष करना हरा है, तो आप यहां से लग जा है और यह हमारा है यह एलजी का डूल इंवर्टर एसी और यह हमारा कनवर्टेवल एसी है चलो मैं दिखा दिखा दिए इसके फंसा में दिखाती हूं कि हमारा एसी कैसे काम करता है एलेक्सा टर्न ओफ एर कंडिशन देखना हमारा एसी बंद हो जाएगा एलेक्सा टर्न ओन एर कंडिशन हमारा एसी श्टार्ट हो जाएगा यह एलेक्सा से काम करता है में कनवर्टेवल मोड है जैसे हम इसको एक टर्न डियर टर्न हाफ टर्न तीन मोड म में चला सकते हैं